एक खेद के पास एक पेड़ था, उस पेड़ पर एक गोसला था, उस गोसले में एक कोवा रहता था, किसान ने कुछ कबूतर पाल रखे थे, जिन्हें वहे प्रती दिन दाना दिया करता था पेड़ पर वैठा कोवा, प्रती दिन कबूतरों को दाना चुकते देखता था, जिससे उसका मन भी दाना खाने का करता था एक दिन कोवे ने खेद के बाहर एक सिलेटी रंग का डिपा और ब्रश देखा, तभी कोवे के दिमाग में एक विचार सूझा क्यूंकि कोवे की मन में दाना खाने का लालस था, इसलिए उसने अपने शरीर को सिलेटी रंग में रंग लिया फिर वह भी कबूतरों के जुन में कबूतरों की तरहा शामिल हो गया अन्य कबूतरों की तरहा कोवा भी रोज दाना चुगने लगा एक दिन दाना चुगने के बाद कबूतर बने को